हेलो एवरीवन तो गाइस आप सबका स्वागत है आपके चैनल फॉर you recipes में। तो नया साल आने वाला है यार, कुछ धमाकेदार सा तो बनना चाहिए ना। और Chocolate cake से ज़्यादा धमाकेदार तो कोई हो ही नहीं सकता है मतलब कुछ हो ही नहीं सकता है। और इतना सुंदर आज केक बनाने वाले हैं हम कि हद से ज़्यादा सुंदर। काटने से पहले आपको कम से कम दस बार लगेगा कि यार काटूँ कि देखूँ, इतना भयंकर केक है ये। और खाने में तो बस पूछो ही मत मतलब आप लोट पोट हो जाओगे चॉकलेट में, इतना बेहतरीन केक है। अब आपको लगेगा यार फिर तो बहुत झंझट होने वाले हैं इसमें, बिल्कुल झंझट नहीं है, सिर्फ चार चीज़ों से बनाने वाले हैं। यहाँ तक कि आपको जो बटर पेपर की बहुत टेंशन रहती है ना, वो टेंशन भी मैं ख़त्म करने वाली हूँ आपके परमानेंट तरीके से। और मैं आज आपको बताने वाली हूँ कि जब आप केक बनाते हो तो आप छोटी छोटी सी क्या गलतियाँ करते हो जिसकी वजह से आपका केक सही नहीं बनता है। जैसे कि केक बाहर से तो पक गया, लगता है कि हाँ भाई बढ़िया पक गया है, पर जैसे ही उसके अंदर चाकू डाल के देखते हैं तो गीला गीला सा निकलता है। या फिर क्या होता है कि केक ऊपर से पूरा फट जाता है, बहुत ज़्यादा उसके अंदर क्रैक्स आ जाते हैं। या केक पक तो जाता है अच्छे तरीके से, पर जब उसको खाते हैं वो बिल्कुल भी नहीं अच्छा लगता है, ऐसा लगता है बिल्कुल सूखा सूखा सा लगता है। या फिर क्या होता है कि आपका केक फूलता ही नहीं है, वो बिल्कुल ऐसा लग जाता है जैसे बर्फ़ी बन गई हो या फिर हलवा सा बन गया हो। या फिर फूल तो जाता है बनाते बनाते, जैसे गैस बंद करते हैं वो अंदर बीच में से अंदर चला जाता है, वो दब जाता है। तो ये सब दिक्कतें क्यों होती हैं सारी इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो चलो फटाफट आ जाओ, शुरू करते हैं इस बहुत ही प्यारी और ब्यूटीफुल सी रेसिपी को बनाना। ये ले लिया मैंने चॉकलेट क्रीम वाला ओरियो बिस्किट, जो दस रुपये वाला आता है ना, वो वाला पाँच पैकेट आपको बिस्किट लेना है। एक पैकेट के अंदर होते हैं पाँच बिस्किट, यानी कि टोटल हमें कितने बिस्किट चाहिए, पच्चीस बिस्किट इसमें लेना है। और इनका वज़न जो है सारों का मिला के वो है दो सौ पचास ग्राम। इसकी जगह आप कोई दूसरे भी चॉकलेट क्रीम वाले बिस्किट इस्तेमाल कर सकते हैं, पर क्रीम वाले होने चाहिए। इनको कुटाई कर देते हैं इनकी थोड़ी सी, या फिर आप हाथों से भी तोड़ सकते हो, जिससे आसानी है उसको पीसने में। तो बिस्किट पिस गए हैं, अब इसमें हमें डालना है दूध। तो मैं ये नीले वाला कप ले रही हूँ और ये नीले वाले कप में 250 ml दूध आता है। तो इसके नाप से मैं नीले वाले कप के नाप से आधा कप दूध इसमें डाल रही हूँ। तो अगर आपके पास ये नापने वाला कप नहीं है तो वीडियो के आखिरी में जाना, वहाँ पे मैंने बताया हुआ है कि बिना नापने वाले कप के आप कैसे बना सकते हैं। नीले वाले कप के नाप से मैंने वन फोर्थ कप यानी कि इस कप का चौथा हिस्सा इसमें दूध ले लिया है और थोड़ा सा दूध मैंने बचा लिया है। अब आप यहाँ पे देखो बहुत ध्यान से, आपको छोटे छोटे से बिस्किट के दाने दिखाई देंगे इसके अंदर। ये इसीलिए है क्योंकि इसने अभी दूध को अपने अंदर अच्छे से सूखा नहीं है। तो 10 मिनट के लिए आप इसको ऐसे ही छोड़ दो और इसको मिक्सी में डाल के ना मिश्रण को बहुत ज़्यादा मत चलाना, उससे क्या होता है कि आपका जो केक है उसके ऊपर बहुत सारी दरारें आ जाती हैं। अब केक बनाने के लिए केक टिन की भी आपको ज़रूरत नहीं है, आप चाहो तो स्टील का बर्तन भी ले सकते हो या फिर इस तरीके का जो बेचारा है ना, जिससे घर में कोई पूछता नहीं है बर्तन को, साइड में बेचारा पड़ा रहता है, डंडियाँ वंडियाँ टूटा हुआ, एल्यूमिनियम का ये भगोना ले लिया मैंने, इसमें अच्छे से चारों तरफ तेल लगा लेंगे। और ये जो बटर पेपर आप देख रहे हो ये मैंने घर पे बना के तैयार किया है। तो इसकी चार परतें मैं नीचे लगाऊंगी और दो परतें इसके किनारों पे लगाऊंगी, जिससे हमारा केक किनारों से नीचे से बिल्कुल भी टाइट ना हो, बिल्कुल मुलायम बने। तो अगर आपको देखना है कि मैंने बटर पेपर कैसे तैयार किया है तो वीडियो के कहाँ जाना है, आखिरी में जाना है, वहाँ पे मैंने दिखाया हुआ है कि मैंने कैसे इसको तैयार किया है। चलो तो अब बेकिंग के लिए ओवन तैयार करते हैं। ओवन है आज हमारा ये देसी सा बहुत प्यारा सा लोहे का तवा। पाँच मिनट के लिए इसको बिल्कुल तेज़ आंच पे गर्म कर लेना है। और ये जो बराबर में केक का हमारा मिश्रण रखा है इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच यानी कि हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा। अगर आपके पास ये नापने वाली चम्मच नहीं है तो वीडियो के लास्ट में देखना, मैंने आपको बताया हुआ है कि इसके बिना भी आप कैसे इसको नाप सकते हैं चीज़ों को। तो जो बचा हुआ दूध था वो मैंने इसके ऊपर डाल दिया है, जिससे कि बेकिंग सोडा अच्छे से इसमें घुल सके। और यही वो बेकिंग सोडा है जिसे आप खाने का सोडा या मीठा सोडा भी कहते हैं, बहुत आराम से मिल जाता है। जहाँ पे दाल चावल जैसी चीज़ें मिलती है ना, वहाँ पे मिल जाएगा। नहीं मिलता है तो आप बेकिंग पाउडर डाल लो एक चम्मच यानी कि एक टीस्पून। वो भी नहीं मिलता तो इनो तो सब जगह मिल जाता है, आप इनो डाल सकते हो एक चम्मच। अब एक प्रॉब्लम आती है कि आपका जो केक है वो ऊपर से टूट जाता है काफ़ी ज़्यादा, तो उसके दो कारण होते हैं। एक तो आप जो ये केक का मिश्रण है इसको बहुत ज़्यादा इसकी घुटाई कर देते हैं, या दूसरा कारण होता है बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा आप जो भी डाल रहे हैं अगर वो ज़्यादा हो जाता है तब भी ऐसा होता है। इसीलिए आपको केक के जो मिश्रण है उसको ज़्यादा नहीं चलाना। और अगर आपका केक का मिश्रण गाढ़ा हो जाता है ज़्यादा, जैसा मेरा मिश्रण है इससे गाढ़ा हो जाता है, तो क्या होता है कि वो पक तो जाता है, अच्छे से पक जाता है, पर वो खाने में सूखा सूखा लगता है। तो ये देखो इस तरीके का आपका मिश्रण होना चाहिए। अगर आपका मिश्रण इससे थोड़ा सा पतला हुआ तो उसमें क्या दिक्कत है, केक आपका फूल जाएगा, पर फूलने के बाद में जैसे आप गैस बंद करोगे ठंडा होने पे वो बीच में से पिचक जाता है, दब जाता है। और अगर आपका जो केक का मिश्रण है वो इससे भी ज़्यादा पतला हुआ और पतला हुआ तो क्या होता है कि बाहर की तरफ से तो वो पक जाता है, जब आप चाकू डाल के देखते हो तो वो बिल्कुल गीला गीला निकलता है चाकू। कुछ लोग कहते हैं कि हमारा तो केक फूलता नहीं है, वो बर्फ़ी जैसा बन जाता है, हलवे जैसा बन जाता है। वो क्यों बनता है? जब आप बेकिंग सोडा डालते हैं केक के मिश्रण में तो फटाफट उसको मिला के तुरंत आपको उसको पकाने के लिए रखना होता है। अगर आप उसको पकाने के लिए नहीं रखते हैं तो क्या होता है, वो बेचारा जो बेकिंग सोडा होता है वो छोटे छोटे से बुलबुले बनाना शुरू करता है जाली बनाने के लिए, पर आप उसको पकाने के लिए रखते नहीं हैं तो तब तक जो उसके बुलबुले हैं वो फूट जाते हैं, दब जाते हैं, तो उसके वजह से वो जाली बना नहीं पाता है। तो इसी वजह से वो फूल नहीं पाता है और वो आपका बर्फ़ी जैसा या हलवे जैसा बनता है। तो तवे को गर्म होते होते पाँच मिनट हो गई थी और इसके ऊपर मैंने केक का बर्तन रख दिया और गैस को कर देना है बिल्कुल कम, यानी कि बिल्कुल लो फ्लेम पे हम इसको पकाने वाले हैं। तो इसके ऊपर ये कपड़ा मैंने कॉटन का या सूती कपड़ा कोई भी आप लेके इसके ऊपर ढक दो। ये हमने इसीलिए ढका है क्योंकि कभी-कभी होता है कि आपका जो केक होता है उसके बीच पे भाप की बूंदें यानी कि जो स्टीम होती है उसकी बूंदें गिर जाती हैं, उससे वो गीला गीला सा हो जाता है। तो इससे क्या होगा, जो ये कपड़ा है सूती कपड़ा, ये उसको सोख लेगा।
तो वो भी दिक्कत आपकी ख़त्म हो गई। तो इसको तीस मिनट तक हम नहीं छेड़ेंगे, इसको बेक होने देते हैं। तब तक हम क्या करते हैं, जो चॉकलेट है, ये डेढ़ सौ ग्राम मैंने डार्क चॉकलेट लिए। आप इसको कम भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आप डेढ़ सौ ग्राम लें। आप जितना उसको चॉकलेटी बनाना चाहते हैं, आपकी श्रद्धा है कम ज़्यादा करने की। अगर वो ना मिले तो डेयरी मिल्क तो सब जगह मिल जाती है, आप ये वाली चॉकलेट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चॉकलेट को मैं थोड़ा सा छोटा छोटा सा काट रही हूँ जिससे पिघलाने में आसानी है। और यहाँ देखिए वो तरीका जो आज तक आपने चॉकलेट को पिघलाने का तरीका कभी नहीं देखा होगा। आपको क्या करना है, गैस जलानी है, कम पे रखनी है गैस, और जो भगोना है चॉकलेट का उसको ऊंचाई पे रखना है, जिससे उस पर डायरेक्ट हीट ना लगे, सिर्फ उसको गर्मी मिलती रहे थोड़ी थोड़ी सी और वो आराम से पिघल सके। आपने कहीं नहीं देखा होगा, क्योंकि मेरे जैसे जो आलसी लोग होते हैं ना, वही इस तरीके के तरीके निकाल सकते हैं। वैसे तो इस रेसिपी में क्रीम की ज़रूरत है, पर हम दूध लेंगे जिससे कि सब लोग इसको बना सकें। तो अगर आप गर्मियों में इसको बना रहे हो तो दूध आपको डालना है उस नीले वाले कप के हिसाब से उसका चौथा हिस्सा। अगर सर्दियों में बना रहे हैं तो उस नीले वाले कप का आपको तीसरा हिस्सा दूध लेना है। तेज़ गर्म करके दूध को इस चॉकलेट में डाल देना है और ये हो गया। तो केक को पकते हुए हो गई है तीस मिनट। आज हम इसका मुखड़ा देख लेते हैं क्या हालचाल है इसके। तो अगर आपको ये लगे कि ये कच्चा है तो चार चार या पाँच मिनट के लिए इसको और पका सकते हैं। तो चेक करने के लिए क्या करो तो टूथपिक या फिर चाकू उसके बीच में डाल के देखो और उसके ऊपर कुछ चिपका हुआ नहीं आना चाहिए। तो ये तैयार हो गया। अब इसको ठंडा करना है तो ठंडा ऐसे मत करना कि ऐसे छोड़ दिया, इसके ऊपर कपड़ा ढक देना जिससे ये टाइट ना हो। अब हम क्या कर रहे हैं कि चॉकलेट अलग से पिघला रहे हैं। ये अलग से चॉकलेट ले लिया मैंने, जैसे पहले वाली चॉकलेट पिघलाई थी ऐसे ही पिघला रही हूँ, पर इसमें हम कोई दूध वगैरह नहीं डालेंगे। अब इसको हल्का सा ठंडा होने के लिए रख देते हैं। अब हमें एक बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन बनाना है इस Chocolate cake के लिए। तो आप इस तरीके से कीप बना सकते हैं, जैसे मेहंदी वाली कीप नहीं बनाते हैं, इस तरीके से कीप बना सकते हैं। फिर दूध वगैरह की खाली थैली होती है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस पर टेप वगैरह चिपका ली मैंने और ये हो गई तैयार। अब हमें क्या करना है, एक गुब्बारा लेना है और उसकी चंपी करनी है। उसके ऊपर थोड़ा सा हम तेल लगा लेंगे, रिफाइंड ऑयल, जिससे कि जो हम डिज़ाइन इसके ऊपर बनाए वो आराम से निकल सके। तो अब जो चॉकलेट है वो थोड़ी सी ठंडी हो गई है और कुछ इस तरीके से मेहंदी की तरह चल रही है। एक होती है ना कि चॉकलेट बह रही है, बहनी नहीं चाहिए, अगर वो बहेगी तो उससे डिज़ाइन अच्छा नहीं बनेगा। तो आपको डिज़ाइन किस तरीके से बनाना है, इस तरीके से घुमाते जाना है और डिज़ाइन बनाते जाना है। तो अभी ये जो गुब्बारा है इसके ऊपर मैं डिज़ाइन बना रही हूँ। जब गुब्बारे के ऊपर डिज़ाइन बना रहे हो तो एक चीज़ ध्यान रखना, बहुत नीचे तक डिज़ाइन मत बनाना, क्योंकि वो क्या होता है कि जब आप गुब्बारे को फुस करते हैं यानी कि उसकी हवा निकालते हैं तो वो उस टाइम पे वो टूट जाता है डिज़ाइन, क्योंकि वो अंदर की तरफ मुड़ता है जो आपका गुब्बारा होता है। तो ये तैयार हो गया और उसको हम सेट होने के लिए, ठंडा होने के लिए फ्रिज में रख देते हैं दस पंद्रह मिनट के लिए। और अब मैं दिखाती हूँ आपको दूसरा तरीका जो आपने आज तक कहीं नहीं देखा होगा, ये मैंने आपके लिए स्पेशली निकाला है। एक प्लास्टिक कवर लेना, पॉलीथीन लेना, उसके साइड में इसको बाउल को इस तरीके से लगा देना, चाहे आप स्टील का बाउल या कोई भी बाउल ले सकते हैं। और उसको थोड़ी सी उसके ऊपर जो सलवटें हैं ना उनको कम कर लेना, जितना कम होगा उतना अच्छा है। गोल गोल घुमाएंगे, इस पर चिमटी लगाएंगे और आपका सेटअप हो गया तैयार। अब इसके ऊपर भी हम उसी तरीके से सेम डिज़ाइन बनाएंगे।
बस इस तरीके में एक फ़ायदा क्या होता है कि आप जब इसको तिरछा करते हैं तो अंदर की जो पॉलीथीन है उसको पकड़ के आप इसको तिरछा कर सकते हैं। तो ये डिज़ाइन भी हो गया तैयार, इसको भी मैं फ्रिज में रख देती हूँ दस पंद्रह मिनट के लिए। तो ये गुब्बारे वाला तो सेट हो गया, अब इसको हल्का सा कट लगाना है, ऊपर की तरफ लगाना है, ध्यान रखना इसके पेट में मत चाकू वाकू घुसाना। जैसे ही पेट में इसके चाकू घुसाओगे ना बहुत तेज़ पटकेगा और सारा डिज़ाइन ख़राब हो जाएगा। तो जो हमने कैंची से कट लगाया था गुब्बारे के ऊपर, उसको आपको बहुत धीरे धीरे करके छोड़ना है, जिससे जो हवा है वो आराम आराम से उसमें से निकले। तो आपने देखा कि जो एक्स्ट्रा डिज़ाइन हमने नीचे की तरफ बनाया हुआ था वो अलग हो गया, इसीलिए मैंने कहा कि ज़्यादा नीचे तक आपको डिज़ाइन नहीं बनाना है। और आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत बना है। दूसरे वाला भी सेट हो गया। आपको क्या करना है, पॉलीथीन के अंदर इस तरीके से हाथ लेके जाना है और चारों तरफ इस तरीके से नेल्स से अंदर की साइड को हाथ से घुमाना है, जिससे इसका जो बाउल है वो उससे अलग हो जाए। तो ये हो गया अलग और बहुत प्यार से पॉलीथीन निकालना। और ये देखो गाइज, ओ माय गॉड, कितना बेहतरीन, कितना सुंदर, ऐसा लग रहा है जैसे कि कोई शो पीस होता है ना, ऐसा लग रहा है ये। तो केक ठंडा हो चुका है, बटर पेपर देखो कितने प्यार से निकल गया है इसमें, कितना बेहतरीन सॉफ्ट केक बना है। और अब क्या करेंगे, इसके ऊपर से थोड़ा सा ये हिस्सा काट लेंगे और इसको फेंकना नहीं है, इसको हम इस्तेमाल करने वाले हैं। ये देखो इसके ऊपर जाली कितनी बेहतरीन बनी है। तो अब मैं केक को दो हिस्सों में काट ले रही हूँ और अब हमें चाहिए टर्न टेबल, जिससे हमें केक को चक्कर खिलाना है। तो ये मैंने जुगाड़ कर लिया घर पे। अब जो केक का नीचे वाला हिस्सा है इसके पेटों में बहुत सारे छेद कर देंगे, जिससे इसके अंदर चॉकलेट भर जाए और खाने में मज़ा आ जाए। तो अब मैं क्या कर रही हूँ, जो दूध और चॉकलेट का मिश्रण बनाया था वो उसके ऊपर लगा दिया और इसके ऊपर दूसरे वाली परत रख दी। उसके अंदर भी इसी तरीके से छेद करेंगे और जो चॉकलेट और दूध का मिश्रण है वो उसके ऊपर डाल देंगे। अगर आपको इसके ऊपर चमक चाहिए केक के ऊपर, तो जो ये चॉकलेट और दूध का मिश्रण है इसे डालने के बाद आप उसको ज़्यादा छूना मत, मतलब उसको चम्मच से नहीं छूना है, आप उसको इस इधर से टेढ़ा मेढ़ा करके इस तरीके से इसको फैला सकते हैं। और जो किनारे हैं उसे चम्मच से आप प्लेन कर सकते हैं। थोड़ी थोड़ी सी जो चॉकलेट है वो चारों तरफ इस तरीके से टपका देंगे, जिससे और टपकी हुई लगे, मतलब सुंदर लगे। ये देखो मेरे भूतिया नाखून दिखाई दे रहे हैं इसमें से, तो देख रहे हो कितनी सुंदर इसकी जो ग्लेज बनी है चॉकलेट की, कितनी बढ़िया लग रही है। तो अब जो केक का बचा हुआ हिस्सा था ना, जो मैंने ऊपर से काट के निकाला था, उसको हम इस तरीके से हाथों से पाउडर जैसा बना लेंगे और उसके अंदर चॉकलेट और दूध का मिश्रण डाल के एक गोले बना लेंगे उसके। और अब ये इसके अंदर नहाने जा रहे हैं, कितना मज़ा आ रहा होगा इनको। ये देखो चॉकलेट और दूध के मिश्रण में डाल के इनको फ्रिज में आप रख सकते हैं दस पंद्रह मिनट के लिए, जिससे सेट हो जाए। तो केक को और सुंदर बनाने के लिए मैंने चॉकलेट लिया और उसको चाकू से इस तरीके से उसकी कतरन निकाल लेंगे और इसी कतरन को मैंने केक के चारों तरफ लगा दिया है और देसी जुगाड़ से इसको एक प्लेट से दूसरी प्लेट में रख दिया है। अब देख सकते हैं अभी तो इसका पूरा मेकअप भी नहीं हुआ है और अभी कितना सुंदर लग रहा है ये। तो ये जो बड़े वाला बाउल मैंने बनाया है ये आप बड़े वाले केक के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें मैं इस्तेमाल नहीं करने वाली हूँ। बहुत सुंदर लग रहा है ये देखने में, पर अब ऐसे तो मैं इसे छोड़ने वाली नहीं हूँ, थोड़ी इसकी और अपनी आत्मा की शांति के लिए कुछ तो करना पड़ेगा। जिस जिसको इसे देख के शांति मिली है ना, आप सबका खुराफाती दिमाग है, बिल्कुल मेरे जैसा।
ये वाला जो बाउल हमने बनाया था कितना इसके ऊपर फिट आ गया है। ओ माय गॉड, सी दिस, कितना कितना सुंदर लग रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे इसको ताज पहना दिया हो। कितना सुंदर, चार चीज़ों से बिल्कुल बन के तैयार है। और अब ये पांचवी चीज़ मैं इसमें डाल रही हूँ चेरी। ये बिल्कुल मतलब आपका मन है आप डालो या ना डालो यार, पर इससे सुंदर इस मतलब चार चांद लग गए हैं इसको डाल के। लाल वाला जो रंग है ना इसके साथ बहुत बढ़िया जा रहा है। ये देखो लग रहा है बहुत बेहतरीन, ऐसा लग रहा है कि जैसे आपने घर पे बनाया है, बिल्कुल कोई कह ही नहीं सकता कि आपने इसको घर पे बनाया है। और जब मैं इसको काट रही हूँ ना तो जो ये टोकरी हमने बनाई है, जो ये बाउल हमने बनाई है, ये इस तरीके से टूट रही है जैसे कि गुलाब की पंखुड़ियाँ गिरती है ना, उस तरीके से ये गिर रही है, तो और ज़्यादा खूबसूरत लग रही है। ये देखो कितना चॉकलेटी आपका ये केक बना है, देखने में नहीं, खाली देखने में नहीं, ये खाने में भी बहुत बेहतरीन है। ये देखो कितना सॉफ्ट, कितना मॉइस्ट बना है। जिन लोगों को चॉकलेट पसंद है ना उनके तो मज़े आ जाने वाले हैं। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना, बहुत सुंदर बहुत बेहतरीन रेसिपी है। अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना, नहीं पसंद आती है तो कोई बात नहीं, आप वीडियो को डिसलाइक भी कर सकते हैं, पर कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको वीडियो में क्या पसंद आया, क्या पसंद नहीं आया, तभी तो मुझे पता चलेगा। तो इन्जॉय कीजिए बहुत ही yummy recipe. Till then take care, enjoy and bye bye. जिन लोगों के पास ये नापने वाली टीस्पून नहीं है, आपको घर में से चम्मच लेनी है जिससे खाना वगैरह खाते हैं ना, उस साइज़ की आपको चम्मच लेनी है। ऊपर तक बेकिंग सोडा भर लेना और बहुत हल्के हाथों से उसको ऊपर से प्लेन कर लेना। एक पतली सी परत है चम्मच के अंदर, उसको जब आप आधा कर दोगे तो वो आपका आधा टीस्पून के यानी कि आधी चम्मच के बराबर होता है। अगर आपके पास नापने वाला कप नहीं है तो आपको 250 ml दूध यानी कि एक पाव दूध लेना है और किसी कप में डाल देना है। तो जहाँ तक वो दूध आ रहा है उस कप में आपको निशान लगा लेना है, तो वो आपका एक कप के बराबर है। अगर मैं ये कह रही हूँ कि वन फोर्थ कप यानी कि एक चौथाई कप, तो उसका मतलब है कि जो आपने एक कप लिया है ना उसका चौथा हिस्सा। अब जिसके पास बटर पेपर नहीं है आ जाओ फटाफट, टेंशन फ्री हो जाओ आज। तो यहाँ पे मैंने एक नोटबुक ले लिया है, इसके बीच से मैं पेज निकाल रही हूँ, दो दो पेज निकाल रही हूँ, तो चार पेज मैंने ले लिए यहाँ पे। तो अब आपको इसके ऊपर रिफाइंड ऑयल डालना है। तो तेल कितना डालना है इसके ऊपर, बहुत अच्छे से डालना है जब तक कि इसके आर पार दिखाई देना ना शुरू हो जाए। ऐसा ना हो जाए कि अगर मैं इसके नीचे हाथ रखूँ तो वो दिखना ना शुरू हो जाए। अगर आपका एक भी कोना छूट गया और आपने तेल नहीं लगाया तो उसमें आग भी लग सकती है, तो बहुत ध्यान देना इस चीज़ का। ये देखो दिखाई दे रहा है ना मेरा हाथ, और इसका मतलब ये बटर पेपर तैयार हो गया है। पर जो बाकी के पेज हैं उन पे भी बहुत अच्छे से आपको तेल लगा के इसी तरीके से तैयार कर लेना है।